अंबिकापुर में वेतन विसंगति को दूर करने के लिए प्रदर्शन, शिक्षक फेडरेशन ने किया धरना प्रदर्शन। बलरामपुर में सोनार उत्थान समाज ने निकाली है महारैली, रैली निकालकर किया शक्ति प्रदर्शन। रायगढ़ में अवैध प्लाटिंग पर चला बुलडोजर, प्रशासन की कार्रवाई से मचा हड़कंप। रायगढ़ में आंगनवाड़ी कार्यकर्ता सहायिका ने किया दांडी मार्च, ट्रेड यूनियन काउंसिलिंग का मिला साथ। सत्ती में ड्राइवर की बड़ी लापरवाही सामने आई है, हादसे में बच्चों से भरी स्कूल वैन पलटी, पाँच बच्चों की हालत गंभीर। नमस्कार, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, मैं हूं मनीष भदौरिया। शुरुआत करते हैं छत्तीसगढ़ की खबरों से। सरगुजा जिले में छत्तीसगढ़ सहायक शिक्षक और समग्र शिक्षा फेडरेशन के बैनर तले एक दिवसीय पुरानी सेवा गणना करते हुए वेतन विसंगति को दूर करने के लिए धरना प्रदर्शन आयोजन किया गया है। दरअसल छत्तीसगढ़ में चुनाव आते ही सरकार के द्वारा किए गए वादों को पूरा करने के लिए लगातार विभिन्न संगठनों द्वारा विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। इसी कड़ी में छत्तीसगढ़ सहायक शिक्षक एवं समग्र शिक्षक फेडरेशन के बैनर तले सहायक शिक्षकों ने पुरानी सेवा की गणना करते हुए वेतन विसंगतियों को दूर करने की बात कही। वहीं मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को पत्र लिखकर सहायक शिक्षकों ने ज्ञापन सौंपा था, लेकिन उनकी मांगों पर चार साल बीत जाने के बाद भी विचार नहीं किया जा सका, जिसको देखते हुए सहायक शिक्षक संघ के द्वारा क्रमिक हड़ताल पर अपनी मांगों को पूरा करने के लिए सरकार से अपील कर रहे हैं। वहीं के हड़ताल पर चले जाने से शिक्षक व्यवस्था भी प्रभावित हो रही है।
जी, मेरा नाम श्रीमती शैलजा शुक्ला है, ब्लॉक अध्यक्ष अंबिकापुर। करेगी सर, एक न एक दिन वो सुनेगी हमारी बात और सुन भी रही है, थोड़ी अनदेखी जरूर हो रही है, लेकिन वो करके रहेगी और करेगी आगे भी, हम लोग को उम्मीद है। और यदि ये नहीं भी करती है तो हम लोग इसी तरह तरह से क्रमिक रूप से हड़ताल करते ही रहेंगे।
क्रमिक आंदोलन जो चल रहा है प्रांतीय निर्णय के अनुसार, उसमें सरगुजा जिले के समस्त सहायक शिक्षक और नौ पदस्थ प्रधान पाठक प्राथमिक शाला, हम सब ने मिलकर ये एक दिवसीय जिला स्तरीय प्रदर्शन किया है। और इसका हमारा केवल एक ही उद्देश्य है कि जो हमारी मांग बरसों से लंबित है, पुरानी सेवा की गणना करते हुए वेतन विसंगति को दूर करना, वो मांग शासन जल्द से जल्द पूरी करे।
मैं मनीष मिश्रा, प्रदेश अध्यक्ष, छत्तीसगढ़ सहायक शिक्षक समग्र शिक्षक फेडरेशन। देखिए, आप लोग जो है सभी चैनल जो है हमारा बहुत चार सालों से हम लोग लगातार सिर्फ हमारी एक सूत्री मांग है, जब से हमारी नियुक्ति तिथि है तब से गणना करते हुए वेतन विसंगति दूर किया जाए। इसके लिए सरकार ने हमें कई प्रकार की वार्ता हुई, कमेटी का निर्माण हुआ, शिक्षा मंत्री ने बोला पंद्रह दिन में दूर कर देंगे, माननीय मुख्यमंत्री जी ने नब्बे दिनों की एक कमेटी बनाया था और उन्होंने कहा, साफ साफ कहा था कि नब्बे दिनों हमारी मांग जो है पूरी हो जाएगी, लेकिन सत्रह से अट्ठारह महीने बीत चुके हैं, अभी तक हमारी मांगों पर कोई विचार नहीं हुआ है। और इसी प्रकार से विभाग से भी हमारी कई प्रकार की वार्ता हो चुकी है, लेकिन हमें सिर्फ अभी तक आश्वासन मिला है, आश्वासन के अलावा अभी तक कुछ नहीं मिला है। सरकार के चार साल बीत चुके हैं, अंतिम बजट पाँचवा साल, उनके पास समय भी काफ़ी कम है और एक मार्च से जो है अंतिम बजट आने वाला है, अभी तक हमारी मांगों पर विचार नहीं किया गया है।
बलरामपुर जिले के राजपुरे में सोनार उत्थान समाज ने एनएच तीन पर वार्षिक उत्सव मनाते हुए भव्य रैली निकाली गई है। वहीं इस दौरान जगह जगह उसका स्वागत मुस्लिम समुदाय के लोगों के साथ साथ अन्य समुदाय और कांग्रेस के जिला अध्यक्ष राजेंद्र तिवारी ने भी किया। इस वार्षिक उत्सव कार्यक्रम में जिले भर से सोनार समाज के लोगों ने शिरकत किया। इस दौरान सोनार समाज के ब्लॉक अध्यक्ष सुरेश सोनी ने बताया कि आज से सोनार उत्थान समाज के द्वारा बुजुर्गों को पेंशन, कन्या विवाह के लिए एक लाख रुपए की सहायता राशि के साथ साथ समाज के बैंक बीस बीस खोला जा रहा है। राशि जुटाई जाएगी। इस राशि को गरीब तबके के लोगों को शादी विवाह, किसी की मृत्यु हो जाने पर उनके तत्काल सहायता राशि दी जाएगी। रायगढ़ जिले में अवैध प्लाटिंग की शिकायत लगातार मिलती जा रही है, लेकिन अब इस शिकायतों पर त्वरित कार्रवाई शुरू हो चुकी है। जिला कलेक्ट्रेट तारण प्रकाश सिन्हा ने अवैध रूप से प्लाटिंग काटने की शिकायतों पर कड़ी कार्रवाई के निर्देश जारी किए। रायगढ़ नगर निगम और राजस्व विभाग की संयुक्त टीम आज वार्ड नंबर 36 पहुँची। अवैध प्लाटिंग की मिली रही शिकायतों के बाद कलेक्ट्रेट के निर्देश पर तहसीलदार लोमस मिरी राजस्व अमल और नगर निगम की टीम ने अवैध निर्माण पर तोड़फोड़ की कार्रवाई की है। तहसीलदार ने स्पष्ट किया कि अवैध प्लाटिंग की शिकायत पर नगर निगम के सभी वार्डों में कार्रवाई की जा रही है। छत्तीसगढ़ आंगनबाड़ी कार्यकर्ता एवं सहायकों ने पूरे प्रदेश भर में डांडी यात्रा निकाली। रायगढ़ में भी आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं ने एक विशाल डांडी यात्रा निकालकर भूपेश सरकार को अपनी ओर ध्यान आकर्षित किया। रायगढ़ के आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के आंदोलन को ट्रेड यूनियन काउंसिलिंग ने भी अपना समर्थन दिया। बता दें कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं एवं सहायकों द्वारा लगातार 33 दिनों से अपनी छह सूत्री मांगों को लेकर हड़ताल एवं आंदोलन किया जा रहा है। रायगढ़ के मिनी स्टेडियम में भी छत्तीसगढ़ आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायकों के सैकड़ों पदाधिकारियों द्वारा धरना प्रदर्शन और आंदोलन किया जा रहा है। वहीं आंदोलन के 33 दिनों पूरे होने पर प्रदेश भर में डांडी यात्रा आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं द्वारा निकाली गई। जिस प्रकार से अंग्रेजों के अत्याचार के खिलाफ गांधी जी ने डांडी यात्रा निकाली थी, उसी प्रकार कांग्रेस के ट्रंप सरकार के वादा खिलाफी के विरोध में आज यह डांडी यात्रा निकाली गई।
जी हाँ, आज दांडी यात्रा निकाली गई है। छत्तीसगढ़ सहायिका आंगनबाड़ी सहायिका कार्यकर्ता संघ के संयुक्त मंच के तत्वाधान में आज पूरे प्रदेश में दांडी यात्रा निकाली जा रही है। और जो प्रमुख चौराहा है, मार्ग है, कहीं इंदिरा गांधी चौक पे तो कहीं राजीव गांधी चौक पे तो कहीं अंबेडकर चौक पे, ऐसे प्रमुख चौकों को प्रतीक मान करके वहाँ तक की ये यात्रा जा रही है। ये यात्रा इसलिए जा रही है कि भूपेश सरकार ने आंगनबाड़ी सहायिका कार्यकर्ता से ये वादा किया था कि अगर वो सत्ता में आएंगे तो उनको कलेक्टर रेट से देंगे और उनका उन्नयन करके उनको शिक्षक का दर्जा देंगे।
हाँ, ये दांडी मार्च जो निकाला गया है पूरे छत्तीसगढ़ में प्रांतीय आदेशानुसार निकाला गया है। हमारी जो जायज़ मांगे हैं, जो माननीय भूपेश बघेल जी ने अपनी सरकार में आने से पहले, कुर्सी में बैठने से पहले उन्होंने आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिकाओं को लिखित और मौखिक बोला था कि मैं, मेरी सरकार आएगी तो मैं आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका बहनों को प्री प्राइमरी स्कूल का दर्जा दूंगा और कलेक्टर दर में मानदेय में वृद्धि करूंगा, जो कि उनकी सरकार आए पूरे चार वर्ष पूर्ण हो चुके हैं। अभी तक उन्होंने हमारी मांगों को अनदेखा किया। उसी परिप्रेक्ष्य में आज पूरे तैंतीस दिन हो चुके हैं अपनी जायज़ मांगों के लिए उनके किए गए झूठे वादों के खिलाफ में हम लोग तैंतीस दिन हो चुके हैं अपने सड़क की लड़ाई लड़ रहे हैं।
अकलतरा पुलिस अपराधियों के खिलाफ लगातार अभियान जारी रखे हुए वहीं दुष्कर्म के दो आरोपियों को 24 घंटे के अंदर गिरफ्तार करने में पुलिस को सफलता हासिल हुई है, जहां थाना अकलतरा और पामगढ़ पुलिस ने संयुक्त कार्रवाई कर आरोपियों को धर दबोचा है। आरोपी रेवाराम भारद्वाज और अमन भारद्वाज को गिरफ्तार कर न्यायिक रिमांड में भेज दिया गया और कई धाराओं में मामला दर्ज कर पुलिस आगे की कार्रवाई में जुट गई है। बता दें कि पीड़िता ने 23 फरवरी को आरोपियों पर दुष्कर्म करने और जान से मारने की धमकी देने का आरोप लगाया था। छत्तीसगढ़ के सक्ती जिले में स्कूल बच्चों से भरा एक वाहन अनियंत्रित होकर पलट गया। ड्राइवर की लापरवाही से हुए इस हादसे में वाहन में सवार 15 बच्चे घायल हो गए हैं, जिनमें से पांच की हालत गंभीर बनी हुई है। सभी गंभीर घायल बच्चों स्कूली बच्चों को सक्ती जिले के पास स्थित रायगढ़ जिले के खरसिया और मेडिकल कॉलेज रायगढ़ रेफर कर दिया गया। बता दें कि सक्ती ग्राम भाटा का मामला है ये। जांजगीर चांपा के अकरतला थाना अंतर्गत ग्राम कोटगढ़ के पास बाइक चालक की किसी अज्ञात वाहन से ठोकर से दर्दनाक मौत हो गई है। जानकारी मुताबिक अकलतला बलौदा मुख्य मार्ग पर ग्राम कोटगढ़ के पास राकेश कंवर निवासी कोटगढ़ अपनी मोटरसाइकिल से घर लौट रहा था। इसी दौरान दर्दनाक हादसा हो गया। प्रदर्शनकारियों के अनुसार बाइक चालक युवक का सिर बुरी तरह से चोट लग गया था। मृतक के पिता के अनुसार राकेश घर से अपने किसी काम से बाइक से निकला था। घटना के तुरंत बाद अकरतरा थाना प्रभारी उमेश साहू अपने दल के साथ मौके पर पहुंचकर शव को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र अकलतरा के लिए भेजा। पुलिस ने परिजनों की रिपोर्ट पर अज्ञात वाहन चालक के खिलाफ धारा दो हजार दो सौ उनहत्तर तीन सौ चार ए के तहत केस दर्ज कर आगे की कार्रवाई में जुट गई है। बसना के भंवरपुर पुलिस चौकी की टीम ने मुखबिर की सूचना पर बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया है। भारी मात्रा में अवैध महुआ शराब से भरी स्कॉर्पियो वाहन को जब्त किया गया है। साथ ही आरोपी को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल हुई है। दरअसल पुलिस को मुखबिरी से सूचना मिली थी कि ग्राम बड़े साजापाली से ग्राम लंबर जाने वाले रोड की ओर से सफेद रंग की स्कॉर्पियो वाहन में अवैध शराब बिक्री करने हेतु दो व्यक्ति भारी मात्रा में शराब लेकर जा रहे थे।
श्रीमान पुलिस अधीक्षक महासमुंद के आदेशानुसार अवैध शराब पर लगातार कार्रवाई की जा रही थी। इसी क्रम में भंवरपुर चौकी में 250 लीटर अवैध महुआ शराब को पकड़ने की कार्रवाई की गई है, जिसमें दो आरोपी गिरफ्तार किए गए हैं और एक स्कॉर्पियो वाहन जब्त किया गया है।
अंबिकापुर के राजमोहनी भवन में एक दिवसीय राज्य महिला आयोग द्वारा ह्यूमन ट्रैफिकिंग और महिलाओं पर हो रहे अत्याचार सहित महिलाओं के साथ हो रहे साइबर की घटनाओं को लेकर कार्यशाला का आयोजन किया गया है। दरअसल छत्तीसगढ़ सहित सरगुजा संभाग में महिलाओं पर हो रहे अत्याचार, ह्यूमन ट्रैफिकिंग, साइबर सेल से जुड़ी घटनाओं के बाद ग्राफ को कम करने के लिए राज्य महिला आयोग द्वारा संभाग स्तरीय कार्यशाला का आयोजन कर महिलाओं और लड़कियों को जागरूक करने का प्रयास किया गया था। कार्यशाला में महिलाओं व युवाओं में बढ़ चढ़कर इसमें हिस्सा भी लिया। बलरामपुर जिले के राजपुरे विकास खंड में कुल 21 आश्रम व छात्रावास संचालित हो रहे हैं। इन आश्रमों और छात्रावासों में पहाड़ी कोरबा के बच्चे एवं बच्चियाँ रहकर पढ़ाई करते हैं। सरकार इन बच्चों के लिए रहने, खाने व अन्य सुविधाओं के लिए कई योजनाओं के माध्यम से राशि मुहैया कराती है, लेकिन इन छात्रावासों के अधीक्षकों के द्वारा इन राशियों का दुरुपयोग किया जा रहा है, जिस कारण से बच्चों को ना तो नाश्ता मिल पा रहा है और ना ही पौष्टिक भोजन भी मिल पा रहा है, जिसके बच्चे अपने आप को असहाय व असुरक्षित महसूस करते हैं।
कि मुझको मुझको आगे बुला के बोल रहा था कि क्यों बताया ऐसे?
हाँ हाँ हाँ
अभी तो नया हूँ, मैं धीरे धीरे करूँ, करता बोल रहा था। ए टू से जेड तक लाया हूँ बोल रहा था।
हाँ अच्छा अच्छा।
और हम लोग सबको डांट रहा था बहुत। जी, और शराब भी पिए हुए थे।
एक शिक्षक का अमानवीय चेहरा देखने को मिला, जहाँ गणित के मास्टर कक्षा आठवीं के एक छात्र की जमकर पिटाई कर दी है, जिससे छात्र को चोट लग गई है। दरअसल पूरा मामला बलरामपुर जिले के विकासखंड राजपुरे के ग्राम झींगो का संचालित निर्मला पालकपुर माध्यमिक शाला प्राइवेट स्कूल का है, जहाँ कक्षा आठवीं के अध्ययनरत छात्र विशाल प्रजापति को गणित का सवाल नहीं बताने पर शिक्षक पंकज ने उसी की क्लास के 20 से 25 लड़कियों से पिटवाने का मामला प्रकाश में आया है। इन दिनों पानी की समस्या गर्मी के महीना आते ही लगातार शुरू हो चुकी है। एक ऐसा ही गाँव है जहाँ चार किलोमीटर पानी की उपयुक्त सुविधा के लिए जाना जाता है। खमहारगुड़ा में पिछले कई दिनों से हैंडपंप खराब हो जाने के चलते ग्रामीणों को आए दिन परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। पिछले कई दिनों से विभागीय अधिकारियों को भी यह बात की जानकारी प्राप्त हो चुकी है, लेकिन इसके द्वारा बाद भी सुध लेना मुनासिब नहीं समझा गया। वहीं ग्रामीणों का कहना है कि लगातार इस प्रकार की समस्या हुआ करती थी और ये समस्या इतनी बढ़ गई है कि ग्रामीणों को पानी की समस्याओं से जूझना पड़ रहा है। वहीं ग्रामीण एसडीएम कार्यालय के आवेदन भी दिए हैं, लेकिन समस्या जस की तस बनी हुई है।
एक साल पह एक साल पूर्व से हमें पानी का समस्या है। हमारे गाँव में ना निस्तार का जल है, ना पीने के लिए पानी है। हम कई बार शिकायत भी कर चुके हैं, आवेदन भी डाले थे हम हमारे एसडीएम सर को और जनप्रतिनिधियों को बार बार हम अवगत कराए हैं कि पानी का बहुत समस्या हो रहा है, लेकिन अभी तक हमारी पानी का समस्या पूरा नहीं हो पा रहा है। पानी के लिए सर जैसे कि हम नहाने के लिए जाते हैं तो तीन चार किलोमीटर दूर हमको नहाने के लिए जाना पड़ता है और गाँव से एक किलोमीटर दूर हमको पानी पीने का पानी लेने जाना पड़ता है। तो इससे महिलाओं को खास करके जिसके यहाँ छोटा सा बच्चा है उन महिलाओं को बहुत दिक्कत होता है सर।
जगदलपुर जिले के तोकापाल ब्लॉक के ग्राम घाट घनौरा में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत बने सड़क में बड़ी खामी देखने को मिली है। ग्रामीणों से मिली जानकारी के आधार पर मीडिया की टीम ने ग्राम पंचायत पहुंचकर निर्मित सड़क का मुआयना किया। ग्रामीणों ने का आरोप लगाया है कि यह सड़क अभी से ही धंसनी शुरू हो चुकी है। सरकारी योजना का क्रियान्वयन जमीनी स्तर में सिर्फ खाना पूर्ति करने का काम ही किया गया। ग्रामीणों ने इस सड़क निर्माण में उच्चाधिकारियों से कार्रवाई की मांग की।
देवेंद्र सटिया है, मैं ग्राम गाड़ धनोरा में रहता हूँ। जो रोड बना है तो ये फाल्ट रोड बना है, ठेकेदार आता नहीं है, जो मटेरियल डला है वो देखिए गाड़ी धस रहा है और पैर से तो उकड़ रहा है पूरा ये आपका दामर दामर रोड। तो गवर्नमेंट जो जिसके लिए पैसा दे रहा है तो उस पे पैसा का सही नहीं हो रहा है।
जो रोड का आपके माध्यम से शिकायत मिल रही है कि तीन किलोमीटर लगभग रोड बन रही है, गुणवत्ताहीन है। आपके माध्यम से जस्ट मैंने ई भुआरे से बात किया, पीएम जैसे ई है, तो उनका कहना यह है कि आप लोग गए थे, अदरवाइज उन लोग बाइट नहीं दिए हैं। लेकिन मैंने बोला है उसको कि अगर कोई रोड बन रही है, अगर गुणवत्ताहीन है तो उसको आप जाँच करिए, अगर आपसे जाँच नहीं होता तो अपने उच्च अधिकारियों के माध्यम से जाँच करिए। अगर कोई रोड गुणवत्ताहीन है तो हम उसको जाँच करा करके विधिवत कार्रवाई जरूर करेंगे।
कांग्रेस के भूपेश सरकार की उपेक्षाओं का शिकार हो रहे छत्तीसगढ़ प्रदेश सरपंच संघ द्वारा सूरजपुर जिला के रेस्ट हाउस में सरगुजा संभाग स्तरीय बैठक किया गया, जिसमें छत्तीसगढ़ सरपंच संघ के प्रदेश अध्यक्ष आदित्य उपाध्याय एवं पूरे सरगुजा संभाग के जिला अध्यक्ष व सरपंच उपस्थित रहे, जिसमें भूपेश सरकार को घेरने की रणनीति बनाई गई। अगर सरपंचों की मांग पर गंभीरता से विचार नहीं किया गया तो सरपंच संघ के द्वारा भूपेश सरकार के खिलाफ आने वाले चुनाव में मोर्चा खोल दिया जाएगा।
छत्तीसगढ़ के सरगुजा संभाग से आज हम लोग अपना संभाग स्तरीय बैठक का शुरुआत कर रहे हैं। आज सरगुजा संभाग के बाद कल परसों बिलासपुर संभाग का होगा, उसके बाद 26 तारीख को रायपुर संभाग का, उसके बाद राजनांदगांव, फिर उसके बाद बस्तर से समापन होगा। तो आज जो सरपंच लोगों की जो दयनीय स्थिति है उसी के बारे में हम लोग आज विचार विमर्श कर रहे थे, आगे की रणनीति बना रहे थे कि हमारे सरपंच साथियों को जिस प्रकार से सरकार के द्वारा कमज़ोर किया जा रहा है, उनके अधिकारों का हनन किया जा रहा है। आज आज जैसे कि देखिए, हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने आदेश किया है कि कोई भी पंचायत में 50 लाख तक का काम का कार्य एजेंसी सरपंच ही रहेगा। और सर माननीय मुख्यमंत्री जी के आदेश की धज्जियां कैसे उड़ा रहे हैं हमारे आज अफसर लोग कि आज छोटा-छोटा काम भी है, एक-एक लाख दो-दो लाख का काम को भी इसको आरईएस को दिया जा रहा है।
सूरजपुर जिला के भवरारी रेलवे फाटक पर अंडर ब्रिज के स्थान पर ओवरब्रिज बनाए जाने की मांग को लेकर ग्रामीणों ने प्रशासनिक अधिकारियों सहित रेलवे के अधिकारियों से भी बात की है, जिसके बाद एक बार पुनः एसडीएम सागर सिंह, तहसीलदार ओपी सिंह सहित रेलवे के एस एसएससी सुधाकर तिवारी, रामानुज पाल मौके पर पहुंचकर रेलवे के अधिग्रहित जमीन सहित पास में ही एक दूसरे सड़क का मुआयना किया गया है।
दो से तीन फीट लगातार वहाँ पर पानी बरसात से लेकर सभी समय में दो फीट पानी भरा रहता है और आने जाने में स्कूल बस से लेकर किसानों का धान भी नहीं जा पा रहा है। एक बार बता रहे थे कि स्कूल बस फंस गया था, एक बार किसान का धान ट्रैक्टर लोड फंस गया था। ऐसे स्थिति में हम पूरे ग्रामवासी विरोध कर रहे हैं कि अंडर ब्रिज नहीं बनेगा और उनके साथ हम पूरे जनप्रतिनिधि हैं और माननीय कलेक्टर महोदया और डीआरएम को भी हम लोग ने ज्ञापन दिया है और हम लोग चाह रहे हैं कि यहाँ ओवर ब्रिज बने या यथावत रहे।
जनप्रतिनिधि, यहाँ के ग्रामीण के द्वारा जब यह अंडरब्रिज बनाने की बात आई, यहाँ पे जब रेलवे के कर्मचारी आए तो यहाँ के लोग एकजुट होकर यहाँ के कलेक्टर, रेलवे विभाग और जिन जिन को विधायक जी जिन जिन से निवेदन कर सकते थे निवेदन किए हैं और लगातार इसका विरोध कर रहे हैं कि यहाँ पे अंडरब्रिज बनाने नहीं देंगे, यहाँ पे अगर बनाना है तो ओवरब्रिज बनाया जाए। इन्हीं मांगों को लेकर आज या इसी बात के सर्वे के लिए आज यहाँ पे हमारे एसडीएम साहब, रेलवे के कर्मचारी, तहसीलदार साहब का आगमन हुआ था। इनके साथ मिलकर यहाँ पे ज़मीन की उपलब्धता के बारे में जांच किया गया है और यहाँ पे बना के भेज रहे हैं।
अंडरब्रिज बनाने का कार्य यहाँ पर सैंक्शन हुआ है। इसके संबंध में हमारे क्षेत्र के जनप्रतिनिधिगण हैं, विधायक महोदय हैं, उनके द्वारा ग्रामवासियों सहित रेलवे में और कलेक्टर महोदय के समक्ष एक ज्ञापन प्रस्तुत किया गया, जिसमें अंडरब्रिज बनने पर जो भारी वाहन है और उसमें जल भराव की स्थिति जैसे विभिन्न समस्याओं का सामना करना पड़ेगा, जिसके परिपालन में कलेक्टर महोदय द्वारा रेलवे और राजस्व की संयुक्त टीम यहाँ भेजी है, ताकि जो डिज़ाइन में क्या खामियाँ हैं और हमारे पास कितना ज़मीन उपलब्ध है, इसके संबंध में रिपोर्ट प्रस्तुत की जाएगी। उसके बाद अंतिम निर्णय रेलवे और प्रशासन के बीच होगा।
काफी लंबे समय बाद रायगढ़ जिले में एक बार फिर से प्रशासनिक कसावट देखने को मिली है। इन दिनों कलेक्टर तारण प्रकाश सिंह सिन्हा के निर्देशों पर बड़ी तेजी से अमल होते देखा जा रहा है। दरअसल मंगलवार को टीएल बैठक में राजस्व प्रकरणों के समाधान के लिए कैंप लगाने के निर्देश कलेक्ट्रेट ने दिए थे। निर्देश के बाद रायगढ़ तहसील कार्यालय में गुरुवार 23 फरवरी को विशेष शिविर लगाया जा रहा था। शिविर में एसडीएम, तहसीलदार, नायब तहसीलदार, आरआई, पटवारी सहित पूरा राजस्व अमला मौजूद रहा।
देखिए, लंबे समय से राजस्व विभाग के प्रति लोगों का काफ़ी शिकायतें रहती हैं और निश्चित रूप से राजस्व विभाग में बहुत सारे मामले पेंडिंग रहते हैं। इसको हमने देखते हुए 23 तारीख को कल तहसील कार्यालय प्रांगण में एक बृहद रूप से राजस्व निराकरण शिविर का आयोजन किया है, जिसमें हमारे जो दो सौ चौंसठ गाँव हैं हमारे तहसील के, नगर निगम क्षेत्र है, नगर पालिका क्षेत्र है, ये सभी क्षेत्र के आम जनता शिविर में आएंगे और उनके आवेदनों का तत्काल और त्वरित निराकरण करके उनको दिया जाएगा।
बस्तर पुलिस द्वारा अपराधी तत्वों के विरुद्ध लगातार कार्रवाई की जा रही है। इसी तरतम में अवैध गांजा तस्करी पर कार्रवाई करने में बस्तर पुलिस एक बार फिर से सफलता मिली है। नगर नार पुलिस को सूचना मिली थी कि कुछ व्यक्तियों द्वारा अवैध रूप से गांजा की तस्करी की जा रही है। सूचना पर थाना प्रभारी सिटी कोतवाली एएमएन साहू के नेतृत्व में टीम गठित किया गया था। उस टीम के द्वारा आमागुड़ा चौक में पहुंचकर घेराबंदी कर संदेह के आधार पर एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया। वहीं आरोपी के कब्जे से 21 किलो गांजा एवं नकदी रकम 530 रुपए की बरामद जब्त किया गया।
बस्तर पुलिस लगातार अवैध गांजा परिवहन एवं बिक्री के खिलाफ कार्रवाई कर रही है। इसी क्रम में सूचना मिली कि आमागुड़ा चौक के पास एक व्यक्ति अवैध गांजा की परिवहन एवं बिक्री करने हेतु गांजा रखा है। जिस सूचना पर थाना कोतवाली की टीम आमागुड़ा चौक के लिए रवाना हुई और दबिश देकर आरोपी सुरजो भद्रा, जो कि निवासी कोरापुट उड़ीसा का है, उसको पकड़ा गया, जिसके कब्जे से 21 किलोग्राम अवैध गांजा बरामद हुआ। गांजा की विधिवत जब्ती की गई और आरोपी के खिलाफ धारा 21 का एनडीपीएस एक्ट के अंतर्गत अपराध पंजीबद्ध कर विवेचना में लिया गया है। आरोपी को विधिवत गिरफ्तार कर माननीय न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत किया गया, जिस पश्चात उसे जेल में निरुद्ध किया गया है।
महासमुंद में आदिवासी छात्रावास का निर्माण कराया जा रहा है, जिससे क्षेत्र के आदिवासी बच्चों को इसका फायदा मिल सके, लेकिन विभाग और ठेकेदार की लापरवाही के चलते निर्माण कार्य गुणवत्ताविहीन हो रहा है। करोड़ों की लागत से छात्रावास भवन निर्माण में लापरवाही बरती जा रही है। सबसे बड़ी बात यह है कि दो महीने से निर्माण कार्य जारी है, लेकिन पब्लिक सूचना बोर्ड अब तक नहीं लगाया जा रहा है। यहाँ पर फिलहाल छत्तीसगढ़ की खबरों में बस इतना ही। देश प्रदेश की खबरों के लिए देखते रहिए प्राइम टीवी। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।